मैंने पता नहीं किस वीडियो में देखा था या कहीं पड़ा था कि हेट्रिड जो हेट है वो भी एक तरीके का पैशन ही होता है अगर कोई इंसान तुम्हें हेट करता है that means कि तुम उसकी लाइफ को एफेक्ट कर रहे हो कहीं न कहीं उसके माइंड के अंदर तुम बैठे होए हो तभी हेट क्रियेट हो रहा है अगर कोई इंसान तुम्हें हेट करता है तो सीधी सीधी बात है कि तुम उसकी लाइफ को एफेक्ट कर रहे हो मेरे लिए परसनेली अगर कोई इंसान मेरे को हेट भी कर रहे है इस बेटर कि उस इंसान को मेरे बारे में पता ही नहीं है वो मेरे बारे में कभी बलब सोचता ही निए उसके दवाग में मेरा थोट ही नहीं हाता इस वीडियो का मेरा प्लान था कि बाचा का नेया नेया ट्राक आया है इल्जाम उसको हम music review करेंगे लेकिन ये video का topic एकदम ही change हो गया जैसी मैंने पूरा गाना सुना मैंने गाना play करा है और मैं पूरे time बहुत ध्यान से सुन रहा था मेरा as such को ये reaction नहीं था क्योंकि मैं मेरा पूरा ध्यान words पे था हम जो normal लोग हैं हम इन बड़े artist को देखते हैं हम मेरा दिमाग में यही चीज आती है कि यह तो commercial गाने मना रहे हैं label के साथ हैं भाई पार्चा ने Rolls Royce ले ली बहुत पैसे हैं के पास इनको फरक नहीं पढ़ता कि हम क्या सोचते हैं इनको बहुत फरक पढ़ता है कि हम क्या सोचते हैं और यह चीज मेरे को इस गाने के थुरू पदा चल गई हम एक चीज भूल जाते हैं कि यह artist भी कही ना कहीं इनसान ही है और इनको फरक पढ़ता है इनको इस गाने में थी कि फोग गाना सांपल करके मिस्टेक कर डाली है शाइद गेंदा फूल को रेफर करते हुए था मेरे लिए परसनली जो वो गाना था उसके अंदर में को सांपल से कोई फरक निया पड़ा मेरे प्रॉबलम थी लिरिक्स लिरिक्स थी है यह चीज में क्लियर आओट रहता हूं तो उनके परस्पेक्टिव से हम क्या सोचते है यह चीज भी भाहर आने चाहिए क्योंकि हाँ पे इस गाने में बातशा ने तो बता विया कियो को हमारे मतलब रिविउस क्या फरक पड़ता है लेकिन हमारा क्या परस् भी बोलनी चाहिए किसी को, तो ये चीज मैं वीडियो के आगे जाके भी पूरा एक्स्पेंड करूँगा, जो फेक व्यूज वाली बात जो थी, ये जब पूरा सीन क्रियेट हुआ था, तो उस टाइम पर पता नहीं कितने-कितने बड़े-बड़े जो आर्टिस्ट है भार क है, उनके रिकॉर्ड्स को बीट कर दिया था पागल ने, लेकिन इस गाने के बारे में कोई बात नहीं कर रहा था, तो इस टाइम में काफी सारी कि ऐसे ऐसे आ गई थी बार, कि भाई, फेक व्यूज है, यह सब कुछ है, ठीक है, कंस्पिरिसी और नहीं आ थी, क्यों कि हम कंफ्यूज था, हमें समझ नहीं आ रहा था, मैं आज आ व्यूवर बात कर रहा हूं अभी, हमें पता नहीं था कि हो क्या रहा है, क्योंकि गाना इतना popular, इतना views आ गए, लेकिन इसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा, how is that possible, as such हमारा कोई टार्गेट नहीं था कि भाई, बाच्छा को टार्गेट करना है, उसके बारे में बोलना है, यह सब कुछ, हम बस confused थे उस ताइम, इसलिए सारी conspiracies भा रहा रहा ही थी, By any chance, अगर ये वीडियो कोई भी बाच्छा की टीम में से देख रहा है, प्लीज, मेर को मत मारना किए, By any chance, ये वीडियो बाच्छा की टीम में से कोई देख रहा है, ठीक है, मैंने पहले बहुत सारे music reviews बनाये है, अगर उन में से, कोई भी चीज, अगर मैंने ऐसे ही बोली है जो कहीं ना कई आर्टेस्ट को हर्ट करी है तो I'm sorry for that, मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था लेकिन ये चीज बोली है कि यूट्यूबर्स के पास facts नहीं है तो अब मैं ये चीज बता देता हूँ कि हमारा perspective क्या होता है at least मेरा क्या होता है हम music सुनते हैं और हमें जैसा लगता है हम वैसा react करते हैं at least मेरे लिए ये है मेरे और दो-ती लोग को और मैं जानता हूँ जो genuine review देते हैं मैं यहां पर कुछ-कुछ reaction channels की तरह नहीं करता है कि बस आके तारीफ है ही तारीफ करने just because subscribers gain कर रहे है मेरे को जैसा लगता है मैं वैसा बोल देता हूँ और अगर हम complaint करते हैं कि ये गाना अच्छा नहीं है हमें अच्छा नहीं लगा कितने यी views क्यों ना उस पर is because हमें पता है कि उस artist की capability कितनी है बाच्छा की capability सबको पदा है कि कैसे गाने produce कर सकता है बाई बाच्छा लेकिन उसके बाद gain the fool आया था gain the fool was terrible I'm sorry but it was terrible gain the fool आता है फिर उसके बाद 2-3 और पीछे commercial tracks आयते जो बहुत ही अच्छे नहीं लग रहे थे लोगों को तो लोगों के अंदर एक चीज आती है कि भाई अगर यह इनसान इतना अच्छा कर सकता है तो यह ऐसे गाने क्यों बना रहा है तो दिमाग में तो यही चीज आती है ना कि artist का पूरा focus ऐसे commercial गाने बनाने में और पैसे बनाने के चकर में और रियल आर्ट के तरफ नहीं जा रहा तो इसलिए हम अपने reactions और reviews में point out कर देते हैं यह चीज़े कि गाना अच्छा नहीं है हमें अच्छा नहीं लगा है हमें artist से personal problem थोड़ी ना हम personally थोड़ना जानते हैं हम इसलिए ही criticize करते हैं कि हमें पता है कि artist की capability क्या है industry में बहुत artists है जो ऐसे ही गाने day one से बनाते हैं तो उन पर हम ना reviews बनाते हैं ना उन पर हम focus करते हैं उनको हम attention ही देते क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि उनकी असली capability क्या है जब बात आती है बादशा की रफ्तार क्या हनी से की तो हमें पता है कि इनके actual capability कितनी है तो जब वो उस level के आसपास नहीं आपाते है तो हम complain करते है यह track सुनके मेरे को actually काफी बुरा लगा था because मैंने भी गाने बनाय हुए पास में and मेरे को पता है कि जब गाना कोई भी इंसान अगर बनाता है तो बहुत दिल से, passion से बनाता है and जब वो गाना लोगों पसंद नहाता है तो बहुत चुपती है बात बहुत जादा चुपती है तो में को समझ आ रहा था कि बादशा को कैसा लग रहा है and साहो के अंदर ए गाना आया था उस गाने को जब मैंने सुना मूवी के बीच में I was like कि भाई ये क्या गाना है क्या सौनिक क्वालिटी इस गाने में मैं घर गया मैंने सर्च करा and मैं पता चला है वो बादशा का गाना था बाद बोई सौंग उसकी लिरिक्स मेर को इतनी हिट नी करी लेकिन उसकी म्यूजिक की कॉलिटी बहुत जबरदस्ती and same चीज काफी और गानों के अंदर है बादशा के बाकी गाने सुनों तो उसके अंदर म्यूजिक इस इंसेन लेकिन जो एक चीज में पेछे रह जाते हैं गाने is lyrics या तो यह lyrics ऐसी on purpose लिखे जा रही है because वोई commercial गाने commercial गानों की definition ही यह बन गई है कि लड़कियों को ऐसे point out करते हुए lyrics लिखे जा रही है because थोटे दिन पहले बादशा का 47 के साथ गाना है था which was too good अगर तो musician हो या फिर तुम्हारी भी कोई अपनी opinion है इस पूरे topic पे तो please comments में बताओ तुम्हें कैसा लगाए गाना तुम्हारा क्या कहना इस गाने के उपर and I hope आगे जाके बहुत-बहुत सारे प्यारे गाने आएंगे बादशा के तरप से इस वीडियो के लिए इतना ही तुम्हें क्या लगता है इस गाने के बारे में में को comments में जरूर बताओ thank you so much for watching and मैं मिलता तुमसे अगली वीडियो में